अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ Mutton Dal gosht की रेसिपी, जो कि हम सब की फेवरेट होती है और आज मैं एक इसे नए तरीके से बनाने वाली हूँ। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छे लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर ले ली है मैंने तीन तरह की दालें, जिसमें मैंने ले ली है तुअर की दाल आधा कटोरी यहाँ, और उसके बाद ले ली है मैंने आधा कटोरी से थोड़ा कम ली है, मतलब पाव कटोरी मूंग की दाल, और पाव कटोरी ले ली है मैंने यहाँ पर मसूर की दाल। यहाँ पर हम चना दाल यूज़ नहीं करेंगे। अगर आपको चाहिए तो बिल्कुल आप पाव कटोरी से भी कम चना दाल यूज़ कर सकते हैं। इसमें ऐड कर देंगे हल्दी, नमक ऐड कर दूँगी मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा ही नमक अभी हमें यूज़ करना है। एक गिलास पानी डाल के इसकी पाँच विसल ले लेंगे। थोड़ा सा तेल मैंने ऐड कर दिया है। बघार में हमें चाहिए एक प्याज पतली कटी हुई, एक टमाटर कटा हुआ, कड़ी पत्ता चाहिए। तो चलिए बघार के लिए हमने कुकर को यहाँ पर रख दिया है। तीन टेबलस्पून ऑयल को हमने गरम करने के लिए डाल दिया है। अब गरम मसाले, दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो से तीन दालचीनी के स्टिक्स। अब इसमें हम यूज़ करेंगे तीन हरी इलायची। इसके बाद इसमें दो से चार लौंग और दो से चार काली मिर्च भी हम ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से क्रैकल होने देंगे ताकि इसकी खुशबू जो है वो तेल में अच्छे से आ जाए। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते से इसका में फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप ज़रूर से कड़ी पत्ता इसमें यूज़ करिए। इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो यहाँ पर हम प्याज को ऐड करके अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो तीन से चार मिनट तक प्याज को जो है वो फ्राई कर लेना है ताकि इसका कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन जैसा हो जाए। तो यहाँ पर हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं अभी जो है प्याज हमारी हुई नहीं है, तो इसे हमें और थोड़ा सा कर लेना है फ्राई। तो यहाँ पर हो चुकी है प्याज हमारी फ्राई। इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। तो एक कट बड़ा टमाटर है, इसे भी हमने कट करके ऐड कर लिया है और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर ऐड कर दूंगी मैं अदरक लहसुन का पेस्ट। तो तीन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि अदरक लहसुन की जो रॉ स्मेल होती है वो निकल जाए। तो तीन से चार मिनट तक हमें इसे फुल फ्लेम पर ही भून लेना है ताकि ये सारा मसाला जो है वो आपस में अच्छे से मिल जाए और सभी का जो कच्चापन होता है वो निकल जाए। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से भून रही हूँ।
मसाला जो है वो हमने अच्छे से भून लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। ऐड कर दूंगी मैं इसमें हल्दी पाउडर आधा टीस्पून। साथ ही मैं ऐड कर दूंगी धनिया। तो धनिया पाउडर मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगी दो टीस्पून। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला जो है वो हमारा जलने ना पाए। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। तो मैं यहाँ पे एक टीस्पून ऐड कर दूँगी और आधा टीस्पून ऐड कर दूँगी गरम मसाला पाउडर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसमें जो कलर आ चुका है। तो दो से तीन मिनट तक हमें इसे भून लेना है ताकि मसाले भी जो है वो अच्छे से पक जाए तेल में। तो अभी आप देख सकते हैं प्याज टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी मटन। मटन ऐड करके हमें इसे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से भूनना है ताकि मटन जो है वो इसकी जो स्मेल होती है वो निकल जाए और उसके बाद हम इसे प्रेशर देंगे। तभी आप देख सकते हैं हाफ़ के जी मैंने मटन लिया है, हड्डी वाला भी है इसमें और गोश्त भी है, बोनलेस भी है। तो इस तरीके से हम इसे अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। पाँच से सात मिनट तक आपको इसे भूनना ही है। आप देख सकते हैं ऑयल जो है वो अच्छे से ऊपर आ चुका है और हमने इसे अच्छे से भून लिया है। अगर आप डायरेक्टली इसकी सीटी लगा देंगे ना तो फिर उसमें वो जो कच्ची स्मेल रहती है ना वो रह जाती है, इसीलिए हमें इसे पहले इस तरीके से भून लेना पड़ेगा। तो अभी बस इसकी भुनाई तो हो चुकी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हाफ ग्लास पानी। पानी ऐड करके हम सिंपली इसको एक से दो बार चला लेंगे और इसको प्रेशर दे देंगे। हम पाँच से छः प्रेशर दे देंगे। आप देख सकते हैं पानी में जो है उबाल आ चुका है, तो हमने इसको लिड से कवर कर दिया है और पाँच विसल ले लेंगे। तो यहाँ पर हमारा गोश्त जो है वो गल चुका है। इसमें ऐड कर देंगे हम जो दूधिया रहता है वो ऐड करेंगे। इसको हमने कट करके ऐड कर लिया है और इसे अच्छे से हमें भून लेना है। तो आप दूधिया डाल के भी इसको एक विसल ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर नहीं लूँगी क्योंकि ये मेरा बहुत ज़्यादा कौला है, इसीलिए मैं डायरेक्टली दाल ऐड कर दूँगी। दाल जो है हमने इस दाल को भी जो सीटी ले ली है, दाल देख सकते हैं आप कितने अच्छे से हमारी जो है वो हो चुकी है, इसमें ज़रा भी अक्खी दाल नहीं बची है। तो कुकर छोटा पड़ गया इसलिए मैंने इसे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी इमली का पल्प, आधा टीस्पून ऐड कर दूँगी गरम मसाला पाउडर, ऐड कर दूंगी मैं थोड़ा सा हरा धनिया और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और 10 मिनट के लिए रख देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर दम पे। और ये हमारा डिलीशियस सा शादी में बनने वाला Dal Gosht बहुत ही अच्छा रेडी हो।